नमस्कार, मैं हूँ बाबू शेख, आप देख रहे हैं ACN Bharat. जिस तरीके से Corona ने पूरी दुनिया को झंझोड़ के रख दिया था, वैसे ही हाल Madhya Pradesh के भी थे। दूसरी लहर से हमारे बीच कई लोगों की जान चली गई। Corona की इस लहर से कहीं ना कहीं ऑक्सीजन की कमी आई Madhya Pradesh में, हॉस्पिटल में जगह नहीं थी, लेकिन इस बीच भी Madhya Pradesh सरकार ने काम किया और आज हालात ये है कि पूरा Madhya Pradesh सुरक्षित है। साथ ही सरकार लगातार जनता के बीच में जो उनके प्रतिनिधि है वो काम कर रहे हैं। इस समय हमारे साथ जुड़ चुके हैं Madhya Pradesh के स्वास्थ्य मंत्री प्रभुराम चौधरी जी। बहुत बहुत स्वागत है आपका ACN Bharat में।
जी धन्यवाद सर।
प्रभुराम जी, जिस तरीके से दूसरी लहर जो Corona की पूरी दुनिया में आई, इस लहर ने Madhya Pradesh को भी चपेट में लिया, कैसे रणनीति बनाई गई, कैसे लोगों की जान बचाई गई?
बिल्कुल आपने सही कहा कि जो Corona का संक्रमण दुनिया में फैला, देश में फैला, Madhya Pradesh भी इस संक्रमण से अछूता नहीं रहा।
जी। जी।
इस प्रदेश में भी जो संक्रमण फैला और जो सेकेंड वेव आई, सेकेंड वेव में जिस तरीके से केस पॉजिटिव आए, जिसका अनुमान लोगों को भी नहीं था, लेकिन सरकार ने और सरकार के मुखिया हमारे मुख्यमंत्री आदरणीय शिवराज सिंह जी चौहान ने तत्परता के साथ में निर्णय लिए, रणनीति बनाई।
जी। जी।
पूरे प्रदेश के अंदर हर एक ज़िले में Corona कर्फ्यू लगाया गया और जो लोग संक्रमित हुए, जिन लोगों को हम घरों में रख सकते थे होम आइसोलेशन में, उनके घरों पर मेडिसिन के किट उपलब्ध कराए।
जी। जी।
हमारे कोविड कमांड सेंटर से दो दो बार उनसे बातचीत की और जो लोगों के घरों में जगहें नहीं थी उनके लिए सीसीसी बनाए, पंचायतों में उनको रखा, उनके खाने पीने की, उनकी दवाइयों की व्यवस्था की गई।
जी। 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 जी।
ब्लॉक लेवल पर सीसीसी बनाए।
जी।
हॉस्पिटलों में उनको पूरी तरह इलाज मिल सके, चाहे हमारे जितने सरकारी अस्पताल थे उनको, मेडिकल कॉलेज थे उनमें, और कुछ हमने अस्पतालें जो थे प्राइवेट अस्पतालों को भी Madhya Pradesh सरकार ने अनुबंध करके वहाँ पर भी ये हमारे जो संक्रमित लोग थे उनको वहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट से वहाँ पर इलाज दिया गया।
जी।
और जो प्रदेश के जो प्राइवेट अस्पताल थे आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत उनको इनपेलेंट किया गया और उनका जो पैकेज था उसको 40 परसेंट उनको बढ़ाया गया, जिससे Madhya Pradesh के संक्रमित लोग जिनके पास इलाज के लिए धन का अभाव था उन्हें फ्री ऑफ कास्ट इलाज प्रदेश में उपलब्ध हो सके उसकी व्यवस्था की गई।
जी।
घर घर पर दवाइयों का उनका डिस्ट्रीब्यूशन किया गया। जब हम लोगों ने किल Corona अभियान टू चलाया, पहला अभियान हम लोगों ने जब फर्स्ट वेव के समय जुलाई माह में हम लोगों ने चलाया था, अभी सेकंड किल Corona अभियान टू चलाया, जितने हमारे प्रदेश में या ज़िलों में हॉट स्पॉट थे या जहाँ पाँच से ज़्यादा केस थे, रेड जोन में थे, उन सबका सर्वे करा। सर्वे करके उनको दवाइयाँ दी, उनके टेस्ट कराए, उनको आइसोलेटेड किया गया। उसके बाद किल Corona अभियान तीन चलाया गया। तीन के अंतर्गत डोर टू डोर घर घर सर्वे करके लोगों के घर घर में दवाइयों के किट दिए गए, लोगों का इलाज किया गया, लोगों के टेस्ट किए गए और शहरों के अंतर्गत कोविड सहायता केंद्र एक एक दो दो वार्ड के एक जोन बनाकर फीवर क्लिनिक हम लोगों ने चलाकर टेस्टिंग किया। टेस्टिंग की कैपेसिटी लगातार हम लोगों ने बढ़ाई और प्रदेश के अंदर जब जैसा आपने कहा कि ऑक्सीजन की उपलब्धता के लिए भी पूरे प्रयास, युद्ध स्तर के प्रयास सरकार ने किए। Madhya Pradesh के अंदर हमने जहां प्लांट, ऑक्सीजन के प्लांट लगाए, चाहे हम ये कहें जो एयर सेपरेशन जो हमारे प्लांट थे या पीएसयू आधारित प्लांट थे, लगभग 100 प्लांट लगाने का आदेश दिए और अनेक जिलों में वो प्लांटों से ऑक्सीजन मिलना भी शुरू हो गई।
जी। जी।
प्रदेश में जहां अन्य जगहों पर जैसे पीतमपुर से ऑक्सीजन मिल सकती थी वहां पर भी प्लांट लगाया। दूसरा, बीना रिफाइनरी से ऑक्सीजन मिल सकती थी वहां पर अस्पताल बनाने का तय किया गया। अन्य जगहों से भी जो ऑक्सीजन मिल सकती थी, इसके अलावा जो लिक्विड ऑक्सीजन अन्य प्रदेशों से हमारे यहाँ आती थी, वहाँ देश के प्रधानमंत्री जी आदरणीय नरेंद्र मोदी जी से बातचीत करके हमारे मुख्यमंत्री जी ने पूरा टाई अप करा और जहाँ जिन स्टेटों से, जिन प्लांटों से ऑक्सीजन आती थी उनको रोड मार्ग के द्वारा लाया गया, टैंकर बढ़ाए गए, रेल मार्ग के द्वारा ऑक्सीजन लाई गई और जो हमारे टैंकर थे उनको हवाई मार्ग के द्वारा भी लिफ्ट करके प्लांटों तक ले गए, जिससे कि ऑक्सीजन के आने में देरी ना हो।
जी।
ऑक्सीजन की उपलब्धता सुनिश्चित की गई, दवाइयों की उपलब्धता को सुनिश्चित किया गया। रेमडेसिविर इंजेक्शन की जहां तक बात है उसके लिए भी लगातार कोशिश की गई। जो कंपनियां रेमडेसिविर इंजेक्शन बनाती थी उनसे बात की गई, उनको ऑर्डर दिया गया, भारत सरकार से बातचीत की गई, उसकी भी उपलब्धता कराई गई। लगातार प्रयास किए गए और Corona कर्फ्यू जो लगाया गया, किल Corona अभियान जो चलाया गया, जनता को जोड़ा, डिस्ट्रिक्ट क्राइसिस कमेटी जहां जिलों में बनाई गई थी उनका विस्तार किया गया, ब्लॉक मैनेजमेंट क्राइसिस कमेटी बनाई गई, उसके बाद गांव लेवल पर बनाई गई, जनता के लोगों को जोड़कर इस संक्रमण को रोकने के लिए, संक्रमण की चेन को तोड़ने के लिए युद्ध स्तर के प्रयास किए गए। मुख्यमंत्री जी ने प्रदेश के सारे मंत्रिमंडल के साथियों को जिले बांटकर एक एक जिले में तैनात किया गया। जो वरिष्ठ अधिकारी थे उन लोगों के लिए जिलों में तैनात किया गया और पूरा एक एक नज़र रख के दिन में रात में रात दिन काम करके आज हम कह सकते हैं कि Madhya Pradesh में आज जो हमारे लिए एक राहत की खबर आप लोग समझेंगे कि जहां केस हमारे तेज़ी के साथ में बढ़े थे, आज Madhya Pradesh में मात्र 1977 केस पॉजिटिव जहां आए हैं, वहीं 6845 लोग स्वस्थ होकर घर गए हैं। आज रिकवरी का रेट हमारा चौरानवे प्रतिशत से अधिक हो गया है। पॉजिटिविटी रेट 2.84 आज रह गया है और देश में Madhya Pradesh की स्थिति आज आप कह सकते हो कि हम लोग काफ़ी अच्छी स्थिति में हैं। और अब प्रदेश का जो Corona कर्फ्यू लगाया गया था, धीरे धीरे प्रदेश में जनजीवन अब सामान्य होता जा रहा है। लेकिन फिर भी मैं
प्रभुराम जी, लेकिन आप जी जी
आपके माध्यम से मैं आम नागरिकों से ये कहना चाहता हूँ कि Corona के संक्रमण की रोकथाम की है, इसमें काफ़ी कमी भी आई है, धीरे धीरे हम इसको खात्मा की ओर बढ़ रहे हैं, लेकिन अभी पूरी तरह गया नहीं है, इसलिए हमें पूरी सावधानियां बरतना है। मास्क रखना।
प्रभुराम जी, आप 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 डॉक्टर है, ऐसे में कहीं ना कहीं आप उन अस्पतालों को क्या कहना चाहेंगे जहां पर कोविड संक्रमित लोगों का इलाज चल रहा है, जो मनमाने फीस वो वसूल रहे हैं, ऐसे अस्पतालों पे क्या कार्रवाई की जाएगी? क्योंकि इस तरीके की खबरें लगातार Madhya Pradesh के अस्पतालों से आ रही है प्राइवेट।
इस तरीके की शिकायतें जब प्रदेश में मिली तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने एक हाई लेवल कमेटी बनाई और इसका टोल फ्री एक नंबर दिया।
जी। जी।
कई जिलों से जो शिकायतें आई थी उन शिकायतों की जांच की गई, कई अस्पतालों के खिलाफ एफआईआर की गई, कईयों के खिलाफ केस बनाए गए और जिससे पूरे प्रदेश में जहां इस तरीके की शिकायतें आती थी उसमें कमी भी आई है।
जी। जी।
लोगों के लिए निश्चित रूप से इलाज है, चाहे सरकारी अस्पताल में है उसमें भी हम लोगों ने फ्री में दिया है, अनुबंधितों में भी दिया है और प्राइवेट अस्पतालों में भी आयुष्मान भारत योजना में जोड़कर उनको फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज देने के को सुनिश्चित किया।
जी। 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 आयुष्मान जो कार्ड है उससे कई अस्पतालों में गरीबों तक जो है उनको इलाज तो फ्री मिल रहा है, लेकिन ऐसे भी अस्पताल है जो आयुष्मान कार्ड को वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, तो ऐसे अस्पतालों को क्या सलाह देंगे, क्या कार्रवाई उनके ऊपर की जाएगी अगर वो कोई वहां पर पहुंचा है किसी मरीज को लेकर इमरजेंसी में, ऐसे में आयुष्मान कार्ड के माध्यम से लोगों का इलाज कैसे किया जाएगा फ्री?
देखिए, हम लोगों ने जो मुख्यमंत्री कोविड उपचार योजना हमारे मुख्यमंत्री जी ने जो बनाई थी, उसके अंतर्गत जो प्राइवेट अस्पतालों के जो पहले से भी अगर आयुष्मान भारत योजना में अनुबंधित नहीं थे या उसमें इम्पैनल्ड नहीं थे, उनको इम्पैनल्ड उनको किया गया, उनका पैकेज भी उनको बढ़ाया गया कोविड की दृष्टि को रखते हुए।
जी। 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 जी।
और ये भी कहा गया कि जिस व्यक्ति का अगर आयुष्मान कार्ड बना है उसको तो इलाज मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन जो पात्रता की श्रेणी में आता है अगर उसका कार्ड नहीं भी बना है तो उसका हम कार्ड बनाएंगे।
जी। जी। जी।
उसके परिवार के लोगों के जो जिनका कार्ड नहीं बना है, जिसके एक व्यक्ति के पास भी कार्ड है उनका भी कार्ड बनाया जाएगा। अगर जिसके पास कार्ड नहीं है और वो पात्रता की श्रेणी में आता है तो उसका उसी अस्पताल में कार्ड बनाया जाएगा और उसका फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज किया जाएगा।
जी। जी।
और जो अस्पताल इम्पैनल्ड हैं आयुष्मान भारत से, उन्हें आयुष्मान कार्डधारियों का या पात्र लोगों का इलाज करना होगा।
जी। जी।
जो नहीं करेंगे उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ भी की गई हैं और आगे भी की जाएंगी।
जी। प्रभुराम जी, जो है इस लगातार इस Corona काल में रेमडेसिविर इंजेक्शन की कालाबाजारी हुई है। आप भी डॉक्टर, आप अच्छे से जानते हैं कि कौन सी दवाई इस समय में काम कर रही है। ऐसे में क्या लगता है कि जो लोगों के मन में भय रहता था कि अगर अस्पताल में किसी भी उनके परिजनों को उन्होंने भर्ती कराया और वहां पर सबसे पहले डॉक्टर उन्हें रेमडेसिविर इंजेक्शन लिख देता है, तो ऐसे में लोगों के मन में भय रहता है कि इंजेक्शन नहीं मिलेगा और अगर इंजेक्शन मिल गया तो उससे जान बच जाएगी। आप क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, सरकार ने पूरे युद्ध स्तर पर प्रयास किए।
जी।
रेमडेसिविर इंजेक्शन प्राप्ति के लिए भारत सरकार से बातचीत की।
जी।
जो कंपनियां रेमडेसिविर इंजेक्शन बनाती थी उनको ऑर्डर दिया गया और इंजेक्शन की उपलब्धता के लिए हवाई जहाज के माध्यम से बुलाया गया और उसके बाद हेलीकॉप्टरों के द्वारा डिस्ट्रीब्यूट किया गया।
जी। जी।
समय पे लोगों को वो इंजेक्शन मिल जाए प्रयास किया गया और इसमें जो भी कालाबाजारी करते हुए पकड़े गए उनके खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ की गई हैं, उन पर रासुका भी लगाई गई हैं और किसी भी कालाबाजारी करने वाले व्यक्ति के लिए कहीं भी छोड़ा नहीं जाएगा।
जी। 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 प्रभुराम जी, एक और बड़ा अब कहीं ना कहीं संकट आ चुका है Madhya Pradesh पे, वो है ब्लैक फंगस की जो बीमारी जो Madhya Pradesh में अभी ज़्यादातर देखने को मिल रही है, इसके इंजेक्शन भी नहीं मिल पा रहे। इसको लेकर सरकार कितनी चिंता कर रही है और कैसे आम लोगों तक और अस्पतालों तक इंजेक्शन पहुंचाए जाए और उनका इलाज इस बीमारी का कैसे मुफ्त में हो पाएगा?
सरकार ने जैसे ही Madhya Pradesh में ब्लैक फंग ब्लैक फंगस के या म्यूकोरमाइकोसिस के जो केस जब आए, उसके लिए गवर्नमेंट ने एक आ, कमेटी बनाई। जो विषय विशेषज्ञ थे, स्पेशलिस्ट से, उन सबसे बातचीत की। एक गाइडलाइन इसके लिए ट्रीटमेंट के लिए जारी की गई। सावधानियां क्या क्या बरती जाएं, प्रिकॉशंस लिए जाएं, उसकी भी गाइडलाइन जारी की गई। मेडिकल कॉलेजों में प्रदेश के सभी जगह वार्ड, एक एक वार्ड आरक्षित किया गया और म्यूकोरमाइकोसिस के जो भी पेशेंट थे उनको फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज देने की व्यवस्था की गई और उसके डायग्नोसिस के लिए नेजल एंडोस्कोपी की जाए उसके लिए भी निर्देश दिए गए।
जी।
जहाँ जहाँ जो उपकरणों की कमी थी उसको भी पूर्ति की गई और जो आपने इंजेक्शन की बात की है उसकी उपलब्धता के लिए भी, चूँकि ये इंजेक्शन बाहर से आता था, बाहर से देशों से, उसको भी लाने के लिए देश के प्रधानमंत्री जी से, भारत सरकार के अन्य केंद्रीय मंत्रियों से और जो भी स्टॉकिस्ट से जहाँ से भी मिल सकते थे उनसे बातचीत करके उनको भी हवाई मार्ग के द्वारा लाकर और उनको डिस्ट्रीब्यूट करने की कोशिश की जा रही है। और अभी भी हम लोग इंजेक्शन के लिए बातचीत भी कर रहे हैं, उपलब्धता भी करा रहे हैं और संभव हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं कि इन जो म्यूकोरमाइकोसिस के जो भी पेशेंट हैं उनका प्रॉपर रूप से इलाज किया जा सके।
अभी कुछ ऐसे भी पेशेंट परेशान हो रहे हैं जो दूसरी बीमारियों से जूझ रहे हैं। किसी को अगर पेट का ही इलाज कराना है, किसी को अन्य बीमारी का ऑपरेशन कराना है, तो डॉक्टर उन्हें जो है जांच लिखते हैं कोविड की, और वो जांच में करीब दो दिन तीन दिन लग जाते हैं। ऐसे में क्या आप कहेंगे उन डॉक्टरों को कि स्थानीय तौर पर किसी को अटैक की बीमारी है तो उस समय उनको प्राथमिक इलाज मिल पाए, उसके बाद उनका कोविड की जांच हो?
नहीं, बीमारी कोई भी हो, कोविड से संबंधित हम बात करें, Corona की बात करें या अन्य बीमारी हैं, उनका भी इलाज लोगों को मिले, उसके लिए भी हम लोग अब जो कोविड का संक्रमण धीरे धीरे कम हो रहा है, और जिस तरीके से पहले केस लोड था, आप देख रहे हैं कि कम हो रहा है। पहले जहां लोग ऑक्सीजन बेड पे काफ़ी संख्या में लोग थे, हम लोगों ने बेड की कैपेसिटी पूरे प्रदेश में बढ़ाई। आप देखते हैं कि आईसीयू के बेड बढ़ाए, ऑक्सीजन के लाइन हमने शुरुआत के दौर में ही आपके अप्रैल माह में ही सात हजार ऑक्सीजन युक्त बेड, तेईस सौ बेड जिला अस्पतालों में, छियालीस सौ बेड हमारे जो सिविल अस्पताल और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में बढ़ाने के जो निर्देश दिए थे, वो सब जगह ऑक्सीजन की लाइन बिछी गई और वहाँ पर लोगों को ट्रीटमेंट भी ये हम लोगों ने किया, जिससे कि लोगों को वहाँ पर प्रॉपर रूप से इलाज मिल सके। और लगातार हम लोग कोशिश से कर रहे हैं, निर्णय लगातार ले रहे हैं। आपने देखा होगा अभी दो दिन पहले ही कैबिनेट ने हम लोगों ने निर्णय लिया है कि जो हमारे स्पेशलिस्टों की कमी थी, पहले प्रावधान था कि सारे स्पेशलिस्ट की पोस्ट जो थी प्रमोशन के द्वारा भरी जाती थी, और समय की परिस्थितियों को देखते हुए हम लोगों ने अभी 25 परसेंट पोस्ट डायरेक्ट रिक्रूट करने का भी निर्णय लिया है। आपने देखा होगा अभी हमारी जो सिस्टर्स, जिसको हम नर्स कहते हैं, उनका भी एक हज़ार का आ, उन लोगों का भी भर्ती की गई। जो पैरामेडिकल स्टाफ हैं और भी टेक्निकल स्टाफ जो हमारे हैं, उनकी भी भर्ती की गई। तो लगातार प्रयास सरकार ने किए हैं और आज भी सरकार
जी
काम करने में लगी हुई है।
जो स्वास्थ्यकर्मी है, जो डॉक्टर है, जिसने इस Corona काल में रात दिन काम किया है और जो Corona काल में जिस डॉक्टरों की जान चली गई है, उनके परिवार को कैसे नौकरी दी जाएगी और सरकार क्या कुछ उनकी मदद कर पाएगी?
देखिए, हमारे मुख्यमंत्री जी ने जो लोग इस Corona काल में हताहत हुए हैं, जैसे कई लोग ऐसे बच्चे हैं प्रदेश के अंदर, उनके माता पिताओं की Corona संक्रमण से अगर उनकी मृत्यु हो गई तो उन बच्चों के लिए प्रति माह पाँच हज़ार रुपये और उनकी पढ़ाई लिखाई की पूरी व्यवस्था, सारी व्यवस्थाएँ करने का उनको राशन देने की व्यवस्था, इसका सरकार ने निर्णय लिया मुख्यमंत्री जी ने।
जी। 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 जी।
उसके बाद उन्होंने ये भी निर्णय लिया कि और जो लोग भी इस Corona संक्रमण के वजह से किसी की मृत्यु हो गई तो उनके परिवारजनों के लिए भी एक लाख रुपए की अनुग्रहित राशि उनको उपलब्ध कराई जाएगी।
जी। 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 जी।
और जो लोग हमारे इस संक्रमण काल में जो लोग काम कर रहे थे, हमारे कर्मचारी, चाहे वो संविदा के हों, चाहे वो अन्य नियमित हों या वो दूसरे कर्मचारी हों, उनके लिए भी अनुकंपा नियुक्ति और उनको पाँच लाख रुपए देने की भी योजना बनाई जा रही है, जिससे इन लोगों को लिए भी राहत मिल सके।
जी। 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 आ, ये जो तीसरी लहर आने वाली है, जिससे अंदाजा अभी से लगाया जा रहा है कि बच्चों पे असर करने वाली है, इसको लेकर क्या आपकी तैयारी है? कैसे बच्चों को सुरक्षित Madhya Pradesh सरकार रखेगी?
माननीय मुख्यमंत्री जी ने आगे की चिंता को ध्यान में रखते हुए मंत्रिमंडल के हमारे साथियों की, मंत्रियों के सब ग्रुप बनाए हैं।
जी।
सब लोग अभी मीटिंग चल रही है, स्टडी चल रही है और इस पर तैयारी चल रही है।
जी। जी।
जल्दी ही माननीय मुख्यमंत्री जी सभी जो मंत्रिमंडल की उप समितियों की जो भी सुझाव आएंगे इसमें भी निर्णय लिया जाएगा और विभाग भी पूरी मुस्तैदी के साथ में इस काम में लगा हुआ है।
जी। जी। टीकाकरण का जो काम तेजी से Madhya Pradesh में चल रहा था, लेकिन अब कई जिलों में टीकाकरण का काम ठप हो चुका है और टीके नहीं लग रहे। और कांग्रेस का आरोप है कि Madhya Pradesh के जो हालात है वो लगातार बिगड़ रहे हैं और ऐसे में टीका लोगों को नहीं लगने से लोगों की जान आगे भी जा सकती है।
देखिए, Madhya Pradesh सरकार Madhya Pradesh के नागरिकों के लिए टीका लगाने के लिए शुरुआत के दौर से ही, चाहे हमारे हेल्थ केयर वर्कर की हम बात करें, चाहे हमारे जो फ्रंट लाइन वर्कर हों या सीनियर सिटीजन हों या एबव 45 ईयर के नागरिक हों, और उसके बाद 5 मई से 18 प्लस के लिए भी टीका लगाया जा रहा है।
जी। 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 जी।
और हम कह सकते हैं कि आज Madhya Pradesh के अंदर एक करोड़ से ज़्यादा डोज नागरिकों को हम लोग लगा चुके हैं और लगातार लगा रहे हैं।
जी। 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 जी।
आगे भी जो एबव 45 ईयर के नागरिक हैं उनके लिए भारत सरकार हमको वैक्सीन उपलब्ध कराती है, उसको भी हम वैक्सीन लगा रहे हैं।
जी। जी।
और 18 प्लस के लिए हम लोगों ने जो वैक्सीन निर्माता कंपनियां थी उनको आर्डर दे दिए और वहाँ से जो हमको वैक्सीन उपलब्ध हो रही है वो वैक्सीन हम प्रदेश के नागरिकों के लिए लग, लगा रहे हैं।
जी।
कल ही माननीय मुख्यमंत्री जी ने इसके संबंध में बैठक ली, समीक्षा की गई।
हम्म। हम्म।
आज भी मंत्रिमंडल के अनेक साथियों की जो <clears throat> उप समिति की भी बैठक हुई है, जिससे कि हम टीकाकरण की गति को भी बढ़ा सकें और लोगों को, जो लोगों में भ्रम है या कुछ लोग भ्रम फैला रहे हैं उसको दूर कर सकें। जन जागृति अभियान भी हम लोग चलाएंगे, जिससे कि लोग टीका लगवाएं और अपने आप को सुरक्षित रखें, प्रदेश को सुरक्षित रखें, परिवार को सुरक्षित रखें, क्योंकि टीका जितना अधिक हम लोगों को लगा पाएंगे निश्चित रूप से उसके लिए सरकार प्रयासरत है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को बधाई दी है, क्योंकि जो काम Madhya Pradesh सरकार ने किया है वो दूसरे राज्यों में भी अब हालात खराब है, लेकिन Madhya Pradesh सरकार से दूसरे राज्य सीख रहे हैं।
नहीं, देखिए, Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री जी ने जिस तरीके से Corona के संक्रमण को रोकने के लिए जो निर्णय लिए, सिर्फ संवेदनशील निर्णय जनता के हित में नहीं, संक्रमण को रोकने के लिए और संक्रमण की चेन को तोड़ने के लिए, जहां शुरुआत से ही Corona कर्फ्यू लगाया गया और उसका सख्ती बरती गई, उसके बाद जनता को जोड़ा गया, जनप्रतिनिधियों को जोड़ा गया, हर गांव में जो हमारी Corona के लिए कमेटी बनाई गई, वहां लोगों को, जनता के लोगों के, सामाजिक कार्यकर्ताओं को, Corona वॉलंटियर को जोड़ा, योग से निरोग का अभियान चलाया गया।
प्रधानमंत्री नरेंद्र जी, जी,
जो होम आइसोलेशन में जो लोग थे उनके लिए भी योग की ट्रेनिंग दी गई और उनको हमारे कोविड कमांड सेंटरों से दो दो बार घर पे बातचीत की गई, उनके घरों पर मेडिसिन का किट उपलब्ध कराया गया।
जी।
ऐसे अनेक जो भी बच्चे अनाथ हो गए हैं उनके लिए योजना तैयार की, गरीब लोगों के लिए फ्री ऑफ कास्ट इलाज मिल सके उसके लिए निर्णय लिया गया। आप देख रहे हैं जो हमारे कर्मचारी थे उन कर्मचारियों के लिए भी, जैसे कि अनुकंपा नियुक्ति की हम बात करें या पाँच लाख रुपए देने की बात करें, ऐसे अनेक जिस निर्णय जो Madhya Pradesh की सरकार ने लिए हैं और संक्रमण को रोकने के लिए, इसलिए आज कह सकते हैं कि देश में आज अगर जो संक्रमण कंट्रोल हो रहा है, जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि अन्य प्रदेशों के मुकाबले में हम लोग आज हमारी जो कहने चाहिए कि हम लोग 18-19वें नंबर पर रहे हैं अभी।
एक मॉडल के रूप में सर दूसरे राज्य ले रहे जी।
जो पहले पाँच और छठे नंबर पे हम लोग पहुँच गए थे, आज हम लोग देश में हमारा प्रदेश का नंबर 18-19 लगा है।
जी। जी। लेकिन प्रभुराम जी, कई बार ऐसी घटनाएँ सामने आ रही है, वो प्राइवेट हॉस्पिटल हो या सरकारी हॉस्पिटल हो, जिसमें परिजन घबरा भी रहे कि किसी के जो है आँखें निकाल ली गई तो किसी के जो दिल के जो गुर्दे होते हैं वो निकाल लिए गए, इस तरीके का भ्रम भी लोगों के बीच में, उसे कैसे दूर किया जाएगा? क्योंकि उसके कारण वो कोविड पेशेंटों को भर्ती नहीं करा पाते अस्पतालों में।
नहीं, देखिए, मैं आपके माध्यम से सबसे यही अनुरोध करना चाहूँगा कि सब लोग धैर्य बना के रखें, हिम्मत से काम लें और सरकार पूरे इलाज के लिए पूरी व्यवस्थाएँ भी कर रही है और सब लोग स्वस्थ होंगे, ये पूरी प्रयास है सरकार की तरफ से है।
जी। जी।
हर तरीके का जो भी इलाज है, म्यूकोरमाइकोसिस की बात आप ब्लैक फंगस की बात कर रहे हैं, उसके लिए भी पूरी व्यवस्थाएँ सभी मेडिकल कॉलेजों में की गई हैं।
जी। जी।
और जो हमारे प्राइवेट अस्पतालों में भी जो लोग म्यूकोरमाइकोसिस के जो पेशेंट एडमिट हैं, उनको भी मेडिसिन उपलब्ध कराने की, चाहे इंजेक्शन की बात करें या टैबलेट उपलब्ध कराने की बात करें, ये सब सरकार कर रही है।
जी। जी। प्रभुराम जी, एक और आ, मेरा ये अंतिम सवाल है, जो स्वास्थ्यकर्मी हड़ताल पे जा रहे हैं, जैसा कि अभी भी चल रही थी, उन स्वास्थ्यकर्मियों के आखिर में दर्द क्या है और क्या सरकार उनकी मदद कर पाएगी?
हमारे एनएचएम के जो संविदा कर्मचारी थे, अभी कुछ दिन पूर्व वो लोग हड़ताल पर चले गए थे।
जी।
मैंने उनसे बातचीत की थी, आज से तीन दिन पहले उन लोगों से बातचीत की थी और हमारे विभाग के अधिकारियों से मैंने बातचीत करके उनकी मीटिंग भी कराई है।
जी। जी।
मीटिंग करने के बाद आज उन्होंने, आज वो मेरे यहाँ निवास पर आए थे, उन लोगों से सबसे बातचीत वो लिख कर के भी मुझे दे के गए हैं कि उन्होंने आज उन हड़ताल ख़त्म कर दी।
जी।
मैंने उन लोगों से कहा था कि इस संक्रमण का दौर चल रहा है, इस समय आप लोगों को हड़ताल वापस लेना चाहिए और आपकी जो डिमांड है उन पे सरकार उनका निर्णय करेगी, जिससे भी जो भी उनकी जो बातचीतें हैं, जब विभाग के अधिकारियों के साथ उनकी बातचीत हुई है और उसके बाद उन्होंने अपनी हड़ताल वापस ले ली।
जी। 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 जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रभुराम जी ACN Bharat से चर्चा करने के लिए और Madhya Pradesh की जनता को आपने जो सुझाव दिए, जो जनता के बीच में आपने बात की है, संभवतः कहीं ना कहीं जनता को एक हद तक समझ में आएगी। लेकिन सरकार ने जैसा काम किया इसके लिए बहुत बहुत बधाई सरकार को भी और आपको भी। तो आप सुन रहे थे Madhya Pradesh के स्वास्थ्य मंत्री को, जो साफ कह रहे हैं कि आने वाले समय में जो बच्चों पे असर होने वाला है कोविड का, उसको लेकर उन्होंने तैयारी की है। और Madhya Pradesh के मुखिया शिवराज सिंह चौहान लगातार अधिकारियों के साथ बैठक कर रहे हैं, उनके स्वास्थ्य जो कर्मचारी है उनके साथ बैठक कर रहे हैं और आने वाले समय में Corona से और तेजी से Madhya Pradesh सरकार लड़ेगी। फिलहाल इतना ही, आप देखते रहिए ACN Bharat. नमस्कार।